दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें।
दोस्तों आज हो चुका है 10 नवंबर 2023 शुक्रवार। एक बार फिर से हम आपके लिए आज की 8 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। 8 विभागों में बम्पर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है। इन भर्तियों के फॉर्म फिल करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सुनहरा अवसर निकला है। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। 10वीं 12वीं और डिग्री पास कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट ऑफिस, आंगनवाड़ी और रेलवे के अंतर्गत बम्पर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है। इनमें कुछ भर्तियां ऐसी निकली है जिनके लिए आपको कोई भी एग्जाम, कोई भी परीक्षा नहीं देनी होगी। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी दिखाएंगे कि किन किन अन्य विभागों के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की PDF download कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं 10 नवंबर 2023 की 8 बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो यहाँ पर इसमें फर्स्ट नंबर की जॉब निकली है वो निकली है इंडिया पोस्ट डिपार्टमेंट में, भारतीय डाक विभाग के अंतर्गत भर्ती है। Postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard और MTS multitasking staff की पोस्ट है। 1899 वैकेंसी जिसमें यहाँ पर निकली है। पोस्टल असिस्टेंट के लिए 598 वैकेंसीज है। सोर्टिंग असिस्टेंट के लिए 143 पद है। पोस्टमैन के लिए 583, मेल गार्ड के लिए भी 3 पद है। MTS के लिए 570 वैकेंसीज निकली है। आवेदन इसके लिए आज ही से शुरू होने जा रहे हैं। आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 10 नवंबर 2023 है। लास्ट डेट ऑनलाइन करने की 9 दिसंबर 2023 है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी 9 दिसंबर 2023 है। और यहाँ पर करेक्शन की लास्ट डेट की बात की जाए तो 10 से 14 दिसंबर तक आप इसके लिए करेक्शन कर सकते हो। सैलरी की बात की जाए तो पोस्टल असिस्टेंट, सोर्टिंग असिस्टेंट के लिए 25,500 से 81,100 है। पोस्टमैन, मेल गार्ड के लिए 21,700 से 69,100 है। मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS के लिए 18,000 से 56,900 है। क्वालिफिकेशन MTS के लिए 10वीं पास है। पोस्टमैन, मेल गार्ड के लिए 12वीं पास है। PASA के लिए यहाँ पर डिग्री पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह age limit postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard के लिए 18 से 27 वर्ष है। MTS के लिए 18 से 25 वर्ष है। फीस यहाँ पर 100 रुपये है। SC, ST, PWD, EWS, transgender या फीमेल को फीस जमा नहीं करनी होगी। Online UPI, net banking, credit card या डेबिट कार्ड से आप फीस पेमेंट कर सकते हो। बिना एग्जाम के भर्ती है, मेरिट से चयन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। dopsportrecruitment.cpt.gov.in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड नंबर की जॉब निकली है वो निकली है WCD anganwadi Gujarat में। Women and child development department Gujarat महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत ये भर्ती है। Anganwadi Worker, Anganwadi Helper की पोस्ट है। 10,400 वैकेंसीज निकली है। इसमें वर्कर के लिए 3,421 पद है, जबकि हेल्पर के लिए भी 6,979 वैकेंसीज निकली है। आवेदन इसके लिए स्टार्ट हो चुके हैं 8 नवंबर 2023 से। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की यहाँ पर 30 नवंबर 2023 है। सैलरी आप नोटिस से पोस्ट वाइज चेकआउट कर सकते हो। 10वीं 12वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 33 वर्ष आयु सीमा है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी, ना ही एग्जाम देना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। गुजरात जॉब लोकेशन है e-hrms.gujarat.gov.in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर की जॉब निकली है वो निकली है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कमीशन में, सीधी भर्ती आयोग के अंतर्गत क्लास थर्ड Class IV की पोस्ट है। 12,600 वैकेंसीज है। क्लास थर्ड के लिए 7,600 पद है। Class IV के लिए यहाँ पर इसमें 5,000 वैकेंसीज निकली है। आवेदन इसके लिए भी आज इसे शुरू होने जा रहे हैं। आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 10 नवंबर 2023 है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 29 दिसंबर 2023 है। सैलरी यहाँ पर आप नोटिस से पोस्ट वाइज चेक कर सकते हो। 10वीं 12वीं डिग्री पास अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 40 वर्ष आयु सीमा है। फीस आपको यहाँ पर भी जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। असम जॉब लोकेशन है। sevaonline.org portal से आप ऑनलाइन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर फोर्थ नंबर की जॉब निकली है वो निकली है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन में। बीपीएससी लोक सेवा आयोग एजुकेशन डिपार्टमेंट शिक्षा विभाग के अंतर्गत टीचर की बम्पर भर्ती की अपडेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो 69,706 वैकेंसीज निकली हुई है। इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 14 नवंबर थी और लास्ट डेट यहाँ पर बात करें आवेदन करने की 25 नवंबर है। आवेदन इसके लिए आज ही से शुरू होने जा रहे हैं। स्टार्टिंग डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 10 नवंबर है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी 14 नवंबर है। लेट फी की लास्ट डेट 17 नवंबर है। सैलरी 28,000, 31,000 और 32,000 है। बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री और बीएड से आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट मिनिमम 18 और 21 वर्ष है, मैक्सिमम 37 वर्ष और 40 वर्ष है मेल फीमेल के लिए। Fees general OBC other state के लिए 750 है। SC ST PH female Bihar के लिए 200 है, जो कि आप ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड से पेमेंट कर सकते हो। रिटन टेस्ट के आधार पर सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। बिहार जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से ऑनलाइन कर सकते हो। bpsc.bih.nic.in portal से ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर 5 नंबर की जॉब निकली है वो भी बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में निकली है। कर्मचारी चयन आयोग BSSC के अंतर्गत ये भर्ती है। निम्न वर्ग लिपिक, फाइलेरिया निरीक्षक, सहायक अनुदेशक, राजस्व कर्मचारी, पंचायत सचिव और टंकक सहलिपिक की यहाँ पर पोस्ट इसमें निकली है। यहाँ पर टोटल 11,098 वैकेंसीज है। यहाँ पर 9 दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हो। लेवल 2, 3, 4 के अंतर्गत सैलरी है, 12वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 37 वर्ष आयु सीमा है।
फीस यहाँ पर जनरल BC EBC के लिए 540 है, SC ST Bihar के लिए 135 है, ऑल दिव्यांग SC ST के लिए यहाँ पर 135 है, ऑल कैटेगरी फीमेल बिहार के लिए 135 है, all category male female other state के लिए 540 रुपये फीस है। Written exam, typing test, interview से चयन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। बिहार जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। bssc.bihar.gov.in और ऑनलाइन bssc.com ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर इसमें 6 नंबर की जॉब निकली है वो निकली है Indo Tibet border police force में। ITBP Bharat Tibet सीमा पुलिस बल के अंतर्गत भर्ती है। Assistant Commandant Engineer की पोस्ट है। वैकेंसी आप कैटेगरी वाइज नोटिस से चेकआउट कर सकते हो। आवेदन इसके लिए 16 नवंबर से चलेंगे, लास्ट डेट 15 दिसंबर 2023 है। सैलरी 56,100 से 1,77,500 है। बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। 18 से 30 वर्ष आयु सीमा है। जनरल OBC WS के लिए 400 रुपये फीस है। SC ST PH को फीस जमा नहीं करनी होगी। Written test, physical test, medical test के आधार पर सिलेक्शन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। recruitment.itbpolice.nic.in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो 7 नंबर की जॉब निकली है वो निकली है railway recruitment cell western railway में, पश्चिम रेलवे RRC WR railway के अंतर्गत ये भर्ती है। Sports Quota की पोस्ट है। यहाँ पर 64 वैकेंसीज निकली है। आवेदन इसके लिए भी आज इससे शुरू होने जा रहे हैं। आवेदन की स्टार्टिंग डेट 10 नवंबर है, लास्ट डेट 9 दिसंबर 2023 है। 5200 से 20,200 सैलरी है। 10th 12th ITI degree धारक अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 25 वर्ष आयु सीमा है। फीस जनरल OBC WS के लिए 500 है, इसमें 400 रिफंडेबल है। SC ST female के लिए 250 है जो कि टोटल रिफंडेबल है। ऑनलाइन आप फीस पेमेंट कर सकते हो। बिना एग्जाम के भर्ती स्पोर्ट ट्रायल के आधार पर सिलेक्शन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। rrc-wr.com portal से ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर 8 और लास्ट नंबर की जॉब निकली है वो निकली है North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर post assistant accounts officer, junior accounts officer, store keeper, assistant dietician, radiographer, साथ साथ medical social worker, junior engineer, physiotherapist, occupational therapist, warden या Lady Warden, Technician Endoscopy और कोलोनोस्कोपी, लोअर डिवीजन क्लर्क की 85 वैकेंसी जहां पर इसमें टोटल निकली है। आवेदन इसके लिए 3 नवंबर से चल रहे हैं, लास्ट डेट 23 नवंबर है। सैलरी आप नोटिस से ही पोस्ट वाइज चेकआउट कर सकते हो। 10-12 डिग्री, PG degree, diploma धारक अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 27, 30, 35 वर्ष आयु सीमा है। जनरल OBC के लिए 500 रुपये, SC ST WS के लिए 250 रुपये फीस है। PWD को शुल्क जमा नहीं करना होगा। ऑनलाइन मोड से आप पेमेंट कर सकते हो। टेस्ट और इंटरव्यू से चयन होगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो।
negrims.gov.in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज के यानी कि 10 नवंबर 2023 शुक्रवार की टॉप 8 भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको अभी इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो और अप्लाई भी यहीं से कर सकते हो। लिंक यहीं पर आपको दे दिए गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।